पारस ठक्राल और सनया सस्देवा के बीच काफी विवाद चल रहा है इनकी लड़ाई दिन वे दिन बढ़ती ही जा रही है अब जो सनया का कहना है कि पारस जो कि किसी और लड़कों से बाते करता है और वो जो कि सनया को तलाग देना चाहता है और पारस का कहना है कि सनया जो कि साधी से पहले ही प्रेगनर थी इन दोनों के बीच विवाद बता ही जा रहा है इस बीच अर्मान मलीक ने कुछ ऐसा कहे दिया अर्मान मलीक का कहना है कि गलती पारस की है पारस को सनया को नहीं मानना चाहिए और इतना बड़ा फैसला नहीं और पार्स का कहना है कि मैं मर जाओंगा पर अपना बच्चा सनया को नहीं दोंगा और अर्मान का कहना है कि पार्स को इतना बड़ा फैंसला नहीं लेना चाहिए उन्हें अपने बीबी और अपने बच्चों की सोचनी चाहिए तो दोस्तों आपकी इस वीडियो पे क्या राय अपनी राय हमें कमेंड बॉक्स में जरूर बताई